जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो हम बात करेंगे आप सभी के लिए Indian Post Office Bhopal से आप सभी के लिए स्टाफ कार ड्राइवरों के पदों पर नई भर्ती आ चुकी है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम बात करेंगे इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, साथ ही फ्रेंड डिटेल में जानने वाले हैं कि आप सभी को इस भर्ती का offline form कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी के जो एप्लीकेशन फॉर्म है 28 अक्टूबर 2023 से आप सभी के एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और आप सभी यहाँ पर फ्रेंड्स 24 नवंबर 2023 तक आप सभी आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। इसके अलावा अन्य सभी कैटेगरी के कैंडिडेट निःशुल्क आवेदन कर पाएंगे। साथ ही फ्रेंड्स, आप सभी यहाँ पर 18 से 27 साल तक आवेदन कर सकते हैं और जो आपकी एज की काउंटिंग होगी 24 नवंबर 2023 से आप सभी की यहाँ पर एज की काउंटिंग रहने वाली है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी स्टाफ कार ड्राइवर की पोस्ट है, टोटल आपकी 11 पद यहाँ पर रहने वाले हैं। यदि आपने 10th class pass कर ली है प्लस आपके पास लाइट या हैवी आपके पास कैसा भी ड्राइविंग लाइसेंस हो, आप सभी यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आप सभी अपनी कैटेगरी वाइज वैकेंसियाँ चेकआउट कर पाएंगे। जनरल कैटेगरी की 5 पोस्ट हैं, ओबीसी की एक है, ईडब्ल्यूएस की एक है, एससी की 2 है, एसटी की 2 पोस्ट यहाँ पर रहने वाली हैं। इस भर्ती की यदि बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर तो सबसे पहले आप सभी का रिटन एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, उसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन होने के बाद फाइनली आप सभी का सिलेक्शन हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप यहां पर क्लिक करके इस भर्ती का जो offline फॉर्म पीडीएफ है वो आप सभी डाउनलोड कर पाएंगे। ये आपका सेंडिंग एड्रेस रहने वाला है। इस एड्रेस पर आप सभी को अपने एप्लीकेशन फॉर्म को रजिस्टर्ड या स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड करना होगा। साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट के बारे में जानकारी दे दी गई है कि आप सभी को अपने फॉर्म को अप्लाई करने के लिए कौन-कौन से आपके डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है, आप सभी के आप सभी को कौन-कौन से यहाँ पर डॉक्यूमेंट की आवश्यकता रहने वाली है। इसके अलावा फ्रेंड्स, यहाँ से आप सभी इस भर्ती की डिटेल जानकारी के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। offline फॉर्म पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद आप सभी को प्रिंट आउट निकलवा लेना है। अब चलिए जान लेते हैं कि आप सभी को फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड, जैसे आप सभी इस भर्ती का offline फॉर्म पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर इस प्रकार का पीडीएफ देखने को मिल जाएगा। टोटल जो आपका पीडीएफ रहने वाला आपका 4 पेज का पीडीएफ रहने वाला है। अब जान लेते हैं कि आपको कैसे इसको कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले आप सभी को क्या करना है, यहाँ पर आप सभी को अपना एक पासपोर्ट साइज जो फोटोग्राफ है वो आपको चिपका देना होगा और पासपोर्ट साइज फ़ोटो चिपकाने के बाद उस पर आपको क्रेस क्रॉस सिग्नेचर कर देने, यानी कि आपको उसको सेल्फ अटेस्टेड कर देना होगा। आप सभी को फ़ोटो चिपकाने के बाद उस पर अपने सिग्नेचर कर देने होंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जानकारी देनी है। सबसे पहले आपका नाम क्या है, आप सभी अपना यहाँ पर नाम मेंशन करेंगे। देखिए फ्रेंड्स आपको याद रखना है जो भी आप यहाँ पर जानकारी फिलअप कर रहे हैं उसको कैपिटल लेटर में ही फिलअप करें, स्मॉल लेटर का यूज ना करें। इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर आधार कार्ड जो नंबर है ट्वेल्व डिजिट का वो आप सभी मेंशन कर देंगे। इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर फादर नेम मेंशन करना है। इसके बाद आपको प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस यानी कि आप सभी को अपना एड्रेस यहाँ पर मेंशन करना होगा। सबसे पहले अपने गांव या सिटी का नाम, उसके बाद आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना यहाँ पर जो पिन कोड है वो आप सभी को मेंशन कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने एरिया का यहाँ पर स्टेट और पिन कोड आप सभी को मेंशन कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी अपने यहाँ पर टेन डिजिट का मोबाइल नंबर मेंशन करेंगे। आपका एक्टिव एंड वैलिड यहाँ पर मोबाइल नंबर रहना चाहिए। इसके बाद आप सभी अपने फॉर्म को किस कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं उस कैटेगरी के बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी देखिए, यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पर कोई भी एज में रिलैक्सेशन नहीं मिलने वाला है। लेकिन OBC, SC, ST, EWS candidate को यहाँ पर ओबीसी, एससी, एसटी को यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन मिलने वाला है। तो यहाँ पर आपसे पूछा हुआ कि आप अपनी जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो आप अटैच कर रहे हो आप सभी रिजर्वेशन के लिए, तो आप सभी क्या करेंगे इसको फ्रेंड्स आप सभी इसको खाली ही छोड़ देंगे। यदि आपको यहाँ पर रिजर्वेशन चाहिए, जैसे एज में चाहिए या किसी चीज़ में रिजर्वेशन चाहिए, तो ये आप यहाँ पर जानकारी देंगे, वरना आप सभी इसको रिक्त छोड़ देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ के बारे में जानकारी देनी है। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसके बारे में आप सभी यहाँ पर जानकारी दे देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपनी एज को कैलकुलेट करना होगा। आप सभी को 24 नवंबर 2023 से, और जो आपकी एज है वो कितने ईयर, इसके बाद फ्रेंड्स कितने मंथ और कितने दिन की हो रही है। सबसे पहले आप सभी ईयर में जानकारी देंगे, उसके बाद मंथ में, और उसके बाद आप सभी को यहाँ पर दिन में जानकारी दे देनी होगी। इसके बाद फ्रेंड लेंथ ऑफ सर्विसेज, आप देखिए यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप तो आपको ये फिलअप करना है, वरना आप सभी को रिक्त छोड़ देना होगा। ये केवल जो दस नंबर ऑप्शन है ये आपका एक्स सर्विसमैन के लिए रहने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका नेशनलिटी में आप सभी को अपने यहाँ पर इंडियन आप सभी को मेंशन करना है। इसके बाद आपका जेंडर क्या है, आप सभी अपने यहाँ पर जेंडर आप सभी मेंशन करेंगे। इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर कोई भी एक ईमेल आईडी आप सभी को मेंशन कर देनी होगी। इसके बाद जानकारी देनी है अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। सबसे पहले आप सभी अपने यहाँ पर टेंथ के बारे में जानकारी देंगे कि जो आपने टेंथ क्लास पास आउट किए वो आपने किस ईयर में पास आउट की है। इसके बाद फ्रेंड्स आपने कितने मार्क प्राप्त किए थे और टोटल आपका कितने मार्क का एग्जाम हुआ था उसके बारे में आप सभी यहाँ पर जानकारी देंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप सभी को जानकारी दे देनी होगी अपनी परसेंटेज के बारे में कि आपकी परसेंटेज क्या है, उसके बारे में आप सभी यहाँ पर जानकारी दे देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपने जो अपनी टेंथ क्लास पास आउट किए वो आपने किस बोर्ड से पास आउट किया उस बोर्ड के बारे में आप सभी यहाँ पर जानकारी देंगे। इसके बाद यहाँ पर सेकंड पेज पर आ जाएंगे।
इसके बाद फ्रेंड आपके पास जो भी ड्राइविंग लाइसेंस है, लाइट या हैवी, उस ड्राइविंग लाइसेंस का यहाँ पर नंबर क्या है उस नंबर को यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद जो आपकी इश्यूइंग अथॉरिटी यानी कि जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस है वो किस अथॉरिटी के द्वारा इश्यू किया गया है और उसकी डेट किस डेट को इश्यू किया गया है, इन दोनों के बारे में आप सभी को यहाँ पर जानकारी देनी होगी कि आपका किसके द्वारा इश्यू किया गया है और यहाँ पर किस डेट को इश्यू किया गया है उसके बारे में जानकारी देंगे। और जो आपके पास लाइसेंस है उसकी वैलिडिटी कब तक है, वैलिडिटी की डेट, वैलिडिटी कितने ईयर तक यहाँ पर वैलिड है उसके बारे में जानकारी देंगे। और डेट ऑफ इश्यू, देखिए फ्रेंड्स इसके बाद आपको लाइसेंस एंड इट्स वैलिडिटी, देखिए फ्रेंड्स मैं आप सभी को बताना चाहूँगा ये जो आपका पहला ये आपका रहने वाला है, यदि आपके पास लाइट है तो आपको यहाँ पर जानकारी देनी है, यदि आपके पास हैवी है तो आपको यहाँ पर अपनी जानकारी दे देनी होगी। इस चीज़ का याद रखें। देखिए आपको यहाँ पर जाना, यहाँ पर आपसे कहा गया है कि जो आपका ये रहने वाला है, जो आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन है ये आपका लाइट वालों के लिए रहने वाला है और ये आपका हैवी वालों के लिए रहने वाला है। इसके बाद ये भी फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो आपकी वैलिडिटी कब तक है यहाँ पर हैवी वाले जानकारी दे देंगे। इसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है, जो आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है वो कब से कब तक वैलिड है उसके बारे में आप सभी यहाँ पर जानकारी देंगे। आपको ड्राइविंग का एक्सपीरियंस है कब से कब तक का है उसके बारे में जानकारी देंगे। वो आप अपने अकॉर्डिंग जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस है कब कब से कब का बना है उसके बारे में जानकारी देंगे और कब तक का आपको कितने दिन का आपको कितने ईयर का एक्सपीरियंस है उसके बारे में जानकारी दे देंगे। इसके बाद देखिए यदि आपको एक्सपीरियंस है तो आपको एक्सपीरियंस किस इंस्टीट्यूशन है, किस फार्म से आपका जो यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस बना है उसके बारे में आप सभी जानकारी देंगे। यदि आपने किसी इंस्टीट्यूट से या कहीं से आपने ड्राइविंग सीखी है तो उसका नाम आप सभी यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये जो आपके जो दो ऑप्शन रहने वाले थे ये आपके लाइट वालों के लिए रहने वाले थे, लेकिन ये आपके जो रहने वाले हैं ये यदि आपके पास हैवी ड्राइविंग लाइसेंस है तो ये आपको दोनों ऑप्शन फिलअप करने होंगे। आपको अपने ड्राइविंग एक्सपीरियंस के बारे में जानकारी देनी होगी और जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस है वो किस इंस्टीट्यूट के द्वारा या किस फर्म के द्वारा आपने जो ड्राइविंग सीखी है या किस इंस्टीट्यूट या किस फर्म के द्वारा आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो आपका इश्यू किया गया है, इश्यूइंग अथॉरिटी के बारे में यहाँ पर जानकारी दे देंगे। इसके बाद कोई रिलेवेंट आपके पास इन्फॉर्मेशन है आपकी पोस्ट रिलेटेड, जैसे आपके पास एक्सपीरियंस है, एनसीसी है, स्पोर्ट कोटा का सर्टिफिकेट है तो उसके बारे में जानकारी दे देंगे। देखिए फ्रेंड जैसा कि मैं आप सभी को वीडियो के स्टार्टिंग में बता चुका हूँ, यहाँ पर आपकी सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की। जो आपको फ़ी का पेमेंट करना है वो आपको अपने पोस्ट ऑफिस के माध्यम से करना होगा। आप सभी को क्या करना है, अपने पोस्ट ऑफिस में जाना होगा और वहाँ से आपको सौ रुपये का आप सभी को क्या करना है, एक पोस्टल ऑर्डर खरीद लेना है। यदि आप S C S T category से बिलोंग करते हैं तो आपको ये यहाँ पर जानकारी, इसमें कुछ भी इसे में जानकारी फिलअप नहीं करनी होगी। फी पेड में यहाँ पर आपको सौ लिख देना है, सौ रुपये। इसके बाद नेम ऑफ पोस्ट ऑफिस, यानी आपने किस पोस्ट ऑफिस के द्वारा फी का पेमेंट कर रहे हैं उस पोस्ट ऑफिस का नाम और सीरियल नंबर आपका इंडियन पोस्टल ऑर्डर का वो आपको सीरियल नंबर है वो आपको देखने को मिल जाएगा। आपके अपना जब भी आप वहाँ से पोस्टल ऑर्डर खरीदेंगे वहाँ पर आपको आईपीओ में, इंडियन पोस्टल ऑर्डर में आपको वहाँ पर नंबर जो आपका रहता है आईपीओ का, वो नंबर आपको यहाँ पर मेंशन करना है, वो आपको आईपीओ पर देखने को मिल जाता है। डेट ऑफ इश्यू यानी आपने किस डेट को फी का पेमेंट करा है उस डेट को यहाँ पर मेंशन कर देंगे।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट अटेस्टेड, देखिए यहाँ पर आपको सबसे लिखना है टेंथ की मार्कशीट, उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है आधार कार्ड, उसके बाद यदि आप यहाँ पर जनरल कैटेगरी से बिलोंग नहीं करते हैं तो आप सभी को यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, इसके अलावा आपके पास और भी कोई डॉक्यूमेंट है तो उसके बारे में जानकारी दे देंगे। जो भी आप अपने फॉर्म के साथ डॉक्यूमेंट रख रहे हैं उनके बारे में यहाँ पर उनका यहाँ पर नाम लिख देंगे। यहाँ पर मैंने आपको इम्पोर्टेंट जो डॉक्यूमेंट है उनके बारे में जानकारी दे दी है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आप सभी को अपना नाम आप सभी को मेंशन करना है। यहाँ पर आपको कहाँ से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, अपने सिग्नेचर और आज की डेट आप सभी यहाँ पर मेंशन कर देंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये आपका एस सी, एस टी और ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए रहने वाला है डिक्लेरेशन। यदि आप जनरल कैटेगरी से अप्लाई करें तो इस डिक्लेरेशन को आपको नहीं आपको यहाँ पर फिलअप करना है। यदि आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर आप friends E W S, S C, S T या ओबीसी कैटेगरी से, तो आप सभी को क्या करना है, आपको अपने यहाँ पर नाम, सिग्नेचर और आपको पहले से और डेट आप सभी को यहाँ पर लिख देनी होगी। इस प्रकार फ्रेंड जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका कंप्लीट फिलअप हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, आप सभी को दो लिफाफे खरीद लेने होंगे अपने बुक सेलर यानी पुस्तक भंडार से। अभी मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, एक आपको छोटा वाला खरीद लेना है, एक आपको बड़ा वाला, एक आपको यानी कि तीन रुपये वाला ले लेना है और एक चार रुपये वाला आपको अपने पोस्ट ऑफिस से आप सभी को लिफाफा खरीद लेना होगा। देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि आपको उन लिफाफों को कैसे फिलअप करना है। मान के चलना फ्रेंड्स, ये आपका छोटा वाला लिफाफा रहने वाला है। इस छोटे वाले लिफाफे पर जो आपको मैंने बताया कि आपको तीन रुपये का मिल जाएगा। आप सभी को क्या करना है फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर लिखना होगा, आपको यहाँ पर टू लिख देना है। टू लिखने के बाद आपको यहाँ पर कॉमा लगाना है, यहाँ पर आप ओ लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पर इसके बाद कॉमा लगाएंगे और कॉमा लगाने के बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपना जो यहाँ पर एड्रेस है, जैसे एड्रेस में आपको अपना नाम, father name, village, post, district, state और पिन कोड आप सभी को यहाँ पर लिख देना होगा और आप सभी को अपना यहाँ पर एक मोबाइल नंबर भी लिख देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी यहाँ पर लगाना चाहें तो आप सभी यहाँ पर दस रुपये का डाक टिकट लगा देंगे। जो आपको डाक टिकट है वो आप सभी को आपके पोस्ट ऑफिस से मिल जाएगा। इसके बाद मैं आप सभी को बताना चाहूँगा जो आपका मुख्य लिफाफा रहेगा, जो आपका बड़ा वाला लिफाफा रहेगा, उसको आपको कैसे फिलअप करना है। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका मुख्य बड़ा वाला लिफाफा रहने वाला है। इस पर देखिए फ्रेंड्स, जो आपका टॉप है, जो आपका टॉप रहेगा सबसे ऊपर आप सभी को लिखना होगा application for the post of staff car driver ordinary. देखिए यहाँ पर आपको आर लिखना है, ओ पी नहीं है और ओ आर है यहाँ पर, ordinary grade in M P circle. ये जो आपको यहाँ से है application for the post office से और एमपी सर्कल तक, ये आपको क्या करना है, आप सभी को अपने बड़े वाला जो आपका लिफाफा है उसके आपको टॉप में, आपको नहीं सबसे ऊपर जो मैंने अभी आपको दिखाया उसको आप यहाँ पर आपको लिख देंगे। सबसे ऊपर आप सभी को यहाँ पर टॉप में आप सभी को इसमें लिख देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, साइड में आपको फ्रॉम लिखना होगा और उसके बाद कॉमा लगाना है। इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर एड्रेस आप सभी को लिख देना है। एड्रेस में आपको अपना नाम, father name, village, post, district, state और पिन कोड है आप सभी को लिख देना है। इसके बाद आपको साइड में क्या करना है, टू लिखना है और कॉमा लगाना है। और यहाँ पर फ्रेंड जो आपको एड्रेस है, एड्रेस में आप सभी को बताना चाहूँगा। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका सेंडिंग एड्रेस रहने वाला है। इस एड्रेस को जो आपको यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है, इस एड्रेस को आप यहाँ पर आप सभी को लिख देना होगा। यहाँ पर आपको एड्रेस को यहाँ पर लिखेंगे टू और कॉमा लगाने के बाद इस एड्रेस को यहाँ पर लिख देंगे। और जितने भी डॉक्यूमेंट की आपने फोटोकॉपी करवाई है, सभी डॉक्यूमेंट के आप सभी क्या करेंगे, इस फॉर्म के अंदर रख देंगे, इस लिफाफे के अंदर सभी डॉक्यूमेंट को अपने सेल्फ अटेस्टेड कर देंगे। सभी डॉक्यूमेंट पर अपने आप सभी को सिग्नेचर कर देने हैं और इस छोटे वाले लिफाफे को भी इस बड़े वाले लिफाफे के अंदर रख देंगे, खाली ही आपको रखना होगा। इसके बाद इसको चिपकाना है और अपने पोस्ट ऑफिस में जाना होगा और इसको आप सभी को सेंड कर देना होगा। आप सभी रजिस्टर्ड है, स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ किसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Yeah.